Hey friends, कैसे हैं आप सब? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, हाँ कहने को कह सकते हैं कि ठीक हूँ, लेकिन थोड़ा सा गले में खराश है, उसके अलावा थोड़ा सा रिमें दर्द भी हो रहा है, तो आज का दिन कैसे निकलेगा भगवान ही जानता है, मैंने आज सुभे ब्रिक्वस्ट म मैं थोड़ा सा घर की साफसफाई करने के बाद मैं मलाई से घी बिनाने वाली हूँ, मैं जनरली घी घर में ही बिनाती हूँ, लेकिन अगर स्पेशल ओकेशन्स होते हैं, फेस्टिवल होता है, तब बाहर से भी लेके आज आती हूँ, क्योंकि उसके अंदर हमेशा कुछ न मैंने इसको रख जिया था बाहर, ताकि इसका टेंपरिचर नॉर्मल हो सके, और अब इसको मैं अच्छे से इस विस्कर के महर्प से बीट कर रही हूँ, ताकि इसका मक्षन जो है वो अलग हो सके, तो हम एक सिंपल मलाई से बहुत कुछ बना सकते हैं, जैसे कि अभी देख लेकिन मुझे फिलहाल मक्षन के अलावा क्रीम भी चाहिए है, तो मैंने मक्षन थोड़ा साइड में निकाल के रख दियाता करीब 3-4 जमज, उसे जादा नहीं रखती मैं, और अब जो है इसकी बनाऊंगी मैं क्रीम, लेकिन उससे पहले जो एक्स्ट्रा पानी को मैं बाह पानी मैं इसके अंदर अलग बर्तन में निकाल रही हूँ, उसको हलका सा निवाया करके, हलका सा गुनगुना करके, हम उसके अंदर दही डालेंगे जावन के लिए, तो वो हमारा बटर मिल्क बनके तियार हो जाएगा, तो ये बटर मिल्क के लिए मैंने इसका बचावा ज जो है वो मैंने थोड़ा सा अलग निकाल दिया अब मैं इसका बना रही हूँ क्रीम क्योंकि यह husband की बर्दे आने वाली है तो obviously बात है केक तो घर में बनेगा ही तो उसके ओपर क्रीम लगाने में काम आ जाएगी तो यह बटर क्रीम तयार है और अब मैं बचेवे जो क्रीम के बलब जो पार्ट है उसे मैं घी बनाने वाली है तो क्रीम को मैंने अलग रख दिया है और अब मैं जो बचावा मेरे ये मक्खन का पार्ट बच गया ये वी क्रीम बच गई इसका कमें घी बनाने का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है तो इसको बनने में कम से कम लगते हैं एक से डेढ़ घंटा डिपेंड करता है कितनी क्वांटिटी है और एक प्रपस के अंदर है कि आप लगातर जो है इसके साथ में खड़े तो रह नहीं सकते हैं तो आप इसको सिम करके रख दें ताकि उफन के बाहर नहीं आएगा और स्पिलेट से बचने के लिए बेटर कोशिश आप यही रख सकते हैं कि मैं तो क्या करती हूं कि जब में को लंच बनाना होता है उस दोरान मैं ये घी का जो प्रोसेस है इसको मैं हीटिंग प्रोसेस स्टार्ट कर देती हूं तो साइड के अ हो चुका है हलका हलका घी उपर आने लगा है और जो ये पीछे बचावा दिख रहा है वाइट वाइट ये जो है ये हमारा किटू मावा तियार हो जाएगा ये एक्जैक्ली मावा नहीं होता है लेकिन जब हम इसको तियार करते हैं अलग से घी निकालने के बाद में तो य हम इसे बना सकते हैं तो फिलहाल अब इस पॉइंट पे हाँ मैं जनरल ही क्या करती हूं कि इसको मैं नॉन स्टिक के अंदर ही करती हूं पर इस बार क्या है कि मलाई काफी जादा हो गई थी और मैंने सोचा कि जब इस वरतन में ही आलरड़ी मैं कर रही हूं तो वापस दू सब्ची को बनाकर ट्यार कर दिया था लंश मेरा ट्याय हो चुका था भिंडी और चपादी खाने के बाद में मैं अब कुछ सब्यां यहांना चाड़ा था न पॉट वह को इन्ता चांएं यहां कर दिन कर संब कि महीना बर चलना is next to impossible but it is possible my dear आप इसको इस डब्बे के अंदर डाल के लेकिन डब्बे के अंदर पहले आपको डालना है अगबार और अगबार के बाद में आपको डंठल जितने भी है मिर्ची के वो सब निकालने पड़ेंगे और उसके बाद आप वापस एक और अगबार के ओपर टुकड़ा लगाएंगे और आपको यह चीज़ ध्यान रखनी है कि every 10th day या every 6-7th day जब आपको असा लगता है कि अकबार बिल्कुल गीला हो चुका है आपको अकबार को चेंज करना है and that is the main trick कि आप उस सबजी को पहीने बर तक स्टोर कर सकते हो and हर सबजी महीने पर तक स्टोर होना is next to impossible आपको करना यह होता है कि depend करता है कौन सबजी का life span कितना होता है जैसे अब मिर्ची हो गई तो आप महीने पर तक अराम से स्टोर करके रख सकते हो fridge के अंदर अगर बार बार अकबार change करते हैं तो otherwise जैसे मालो पालक हो गया या फिर चंदलाई हो ग जो भी रखते हैं अगर वो change करेंगे तो ही चलेगी otherwise नहीं चलेगी जैसे काचरा हो गया लौकी हो गई तो यह आराम से 15-20 दिन चल जाती है इसको आपको देखने तक की ज़रत नहीं पड़ती है तो यहां पर इस तरह से मैं store करती हूँ और आगर आपको detail में देखना है कि कौन से सबजी किस तरह से store कर सकते हैं तो आप उपर आई बटन है उस पर क्लिक कीजिए आपको दिखे जाएगा उसके अंदर मेरा एक अलग से वीडियो इसके उपर बना हुआ है तो फिलहाल अब बजी है शाम की साड़े पांच और अब मैं जो यह घी मेरा ठंडा हो चु करके नेक्स्ट वीडियो के अंदर जरूर दिखाऊंगे किस तरह से हम किटू मावा की रेसेपी तयार कर सकते हैं जिससे हमें जो टेस्ट आएगा न वो टेस्ट बिलकुल पाली वाला गुलाब हल्वे की तरह टेस्ट आएगा उसका या कह सकते है कि सिकेवे मावे का टेस् इसको हम शक्कर के साथ बिना किसी महनत के भी अगर खाएं ना शक्कर मिक्स करके तब यह बहुत टेस्ट लगती है तो यह मैं अलग साइड में रख दूंगी और यह घी जो है वह बनके तयार है इसको भी मैं साइड में ले लूंगी तो गाइज देखिए आप जो है टोटल पाथ चीजे इस एक मलाई से निकाल चुके हैं यानि कि दूद से अपनने टोटल पाथ चीजे निकाल दी पहले मलाई स्टोर करी उसके बाद में उसका मक्कन निकाल लिया उसके बाद बटर मिल्क के लिए हमने दूद वाला पानी उसके बाद में हमने बटा क्रीम निकाल ली और फिर बाद में घी निकाल लिया तो I think हो गए ना पांच चीजें और साथी के अंदर वो जो किटू वाला मावा है वो भी हमारा तयार है तो हमारे मिठाई भी तयार घी भी तयार और केक किले क्रीम भी तयार इतनी सारी चीजें एक ही चीजे से तयार हो सकती है घर में थोड़ी सी महनत करनी पड़ती है ट्रकी है चीजे पर बहुत एजी लगती है तो कैसा लगा आपको आज का मेरा ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताईएगा इसे like कीजिएगा, share करना बिल्कुल मत भूलेगा अपने near and dear ones के साथ में मैं मिलती हूँ फिर से एक नई वीडियो के साथ में चल देन, बाबाई